नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूँगा एक दिग्गज आईटी कंपनी के बारे में। देखिए, आईटी इंडस्ट्रीज में जितने सारे लीडर्स कंपनी है वो दो तरीके से कंपनी होते हैं। एक आईटी का आईटी आईटी का एक लार्ज कैप कंपनी और एक small and mid cap type company. तो लार्ज कैप कंपनी के अंदर पड़ते जैसे टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, और जैसे आप देखेंगे देखेंगे तो इन्फोसिस हो गया, एचसीएल टेक हो गया, टेक महिंद्रा हो गया। सेम टू सेम छोटा जो स्मॉल साइज कंपनी है उसमें से आप आ, बोल सकते हैं टाटा इलेक्सी हो गया, साथ ही साथ देखा जाए तो happiest minds हो गया। तो इस तरीके से कुछ कंपनी जो स्मॉल कैप के अंदर पड़ते हैं और दोनों ही एक आईटी सर्विसेज कंपनी है। तो मेरे हिसाब से आपको चूज करना है कि आप लार्ज कंपनी के ऊपर निवेश करेंगे कि आप स्मॉल कंपनी के ऊपर निवेश करेंगे। दोनों ही आईटी इंडस्ट्री के साथ कंपनी जुड़े हुए हैं, तो आपको देखना है उसका बिजनेस क्या है और वो बिजनेस किस बेसिस से आगे जा सकता है। तो देखिए, फ्यूचर का उसका विजन कितना अच्छा है, उसका मैनेजमेंट टीम कितना खास है, तो उसके ऊपर आपको जोर जोरदार नज़र रखना चाहिए, उसके ऊपर आपको निवेश करना चाहिए। तो चलो एक एक करके पूरा डिटेल्स आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली बात सबसे पहली बात जो है वो एक्चुअली इस कंपनी का बिजनेस मॉडल आपको समझना पड़ेगा। तो कंपनी के डिटेल्स के जानने से पहले मैं जरूर कहूँगा, अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका नीचे बटन दिया गया है, जाकर एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन को हिट करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information notification आपको जाने लग, लग जाएगा। साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसका भी ज्वाइन आप यहाँ पे लिंक में जाकर क्लिक कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। तो वेबसाइट से कुछ चीज़ आपको मैं दिखाऊंगा जो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि एक्चुअली कंपनी कौन सा फील्ड में काम कर रहा है। देखिए, आवर टेक्नोलॉजी ऑफरिंग मतलब कंपनी कौन सा टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहा है वो आपको जानना है। देखिए, टेक्नोलॉजी बहुत तरीके से होते हैं, अलग-अलग सेक्टर के होते हैं। जैसे टाटा एलेक्सी जैसे कंपनी वो क्या करते हैं, वो भी आईटी सॉल्यूशन कंपनी है, मगर उसका जो काम है वो डिजिटलाइजेशन के ऊपर काम करते हैं। जैसे मान के चलिए कोई भी ऑटोमेशन इंडस्ट्रीज है, जैसे आप देखते हैं गाड़ियों में आप क्या होते हैं टोटली मतलब इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर एक, एक गैजेट्स के ऊपर मतलब टोटली काम होते हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल जो होते हैं उसके ऊपर भी जो जो टेक्नोलॉजीज यूज़ किया जाता है, जो सेमीकंडक्टर के माध्यम से, जो चिप के माध्यम से, वो भी टेक्नोलॉजीज इसी टाटा एलेक्सी करते हैं। तो same to same happiest mind क्या करते हैं, चलो उसके ऊपर भी बात कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो आ, आप देखेंगे तो ब्लॉकचेन सिस्टम के ऊपर काम करते हैं। ब्लॉकचेन सिस्टम एक बहुत इंपॉर्टेंट मतलब पॉइंट्स है जो एक्चुअली आईटी फील्ड में बहुत आ, आगे जा सकते हैं ब्लॉकचेन सिस्टम।
दूसरी बात है डाटा साइंस। डाटा साइंस तो बहुत तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है, क्योंकि देखिए डाटा साइंस एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके माध्यम से देखा जाए तो ऑल ओवर वर्ल्ड बेसिस जो डेटा है तो उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा काम हो रहा है, क्योंकि डेटा ही सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी के जो मेन चैप्टर है उसमें देखा जाए तो डेटा साइंस ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आपका डेटा सिक्योर रहना, आपका बैंकिंग सेक्टर अगर सिक्योर नहीं रहेगा तो आपका फंड का तो कोई ना कोई हैक कर लेगा। तो same to same data science के ऊपर कंपनी काम करते हैं, साथ ही साथ डेवलप्स के ऊपर भी काम करते हैं। यहाँ पे देखिए S D N N N F N F F sorry N F V के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं। मतलब आप जो वेबसाइट देखते हैं उसके ऊपर भी कंपनी का सिक्योरिटी जोन के ऊपर काम करते हैं। साथ ही साथ क्लाउड कंप्यूटिंग, अभी आप सभी जानते हैं क्लाउड बेसिस कंपनी कंप्यूटिंग के ऊपर ज़्यादातर काम किया जाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जो इंटरनेट एंड ऑफ, यहाँ पे देखिए इंटरनेट ऑफ थिंग्स, तो इंटरनेट के थिंग्स ओ आई टी के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं। तो कंपनी का बिजनेस मॉडल जो है वो फ्यूचर ओरिएंटेड है। एक पॉइंट यहाँ पे मैं मेजर करना चाहूँगा, फ्यूचर ओरिएंटेड है क्योंकि फ्यूचर में इसी प्रोडक्ट्स के ऊपर ज़्यादातर फोकस रखा जाएगा और अभी से उस कंपनी उसी प्रोजेक्ट के ऊपर काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए एनालिसिस, यहाँ पे देखिए मेंटेनेंस जो है इस कंपनी का, कौन सा कौन सा प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी मेंटेनेंस करते हैं, कौन सा कौन सा कंपनी के ऊपर ज़्यादा कंपनी काम करते हैं, तो भी ये भी ये चीज़ आप देख सकते हैं। तो पूरा के पूरा डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए कंपनी का जो प्रोडक्ट है, कंपनी प्रोडक्ट जो यहाँ पे सर्विसेज देते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा कौन सा सर्विसेज के ऊपर कंपनी काम करते हैं। जैसे टेक्नोलॉजीज है, साथ ही साथ डिजिटल हेल्थ केयर है, मैन्युफैक्चरिंग है, इंडस्ट्रियल के ऊपर भी कंपनी काम करते हैं, मीडिया के ऊपर भी काम करते हैं, एंटरटेनमेंट के ऊपर काम करते हैं, हाईटेक के ऊपर काम करते हैं, यहाँ पे देखिए एडूटेक के ऊपर काम करते हैं। तो इस तरीके से सोल्यूशन जो एक्चुअली अभी भी बहुत तेजी तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है, साथ ही साथ फ्यूचर में भी तेज़ी से ग्रोथ करेगा, उसी फील्ड के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे जरूर कहूँगा, कंपनी ऊपर बहुत पोटेंशियल है, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। एक्चुअली कंपनी देखिए छोटा मोटा कंपनी है, मैं जरूर कहूँगा कंपनी बहुत छोटा है, मैं पहले ही बता चुका हूँ स्मॉल कैप के अंदर पड़ते हैं, क्योंकि इसका जो टोटल कंपेयर करे तो जितने सारे इसका कंपटीटर है जो उनमें से इनका रैंकिंग बहुत नीचे है, क्योंकि इस कंपनी का मार्केट कैप बहुत छोटा है। और कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँ तो थर्टीन थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप है। कंपनी का पी रेशियो कितना है, सेवेंटी वन है। इसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो ट्वेंटी सेवन है। एक चीज़ इस कंपनी के ऊपर मुझे जो सबसे खास लगा, कंपनी का कर्जा है 250 करोड़ का, कंपनी का हाथ में सॉरी इनकम भी हो रहा है 186 करोड़ का, कंपनी के हाथ में कैश भी है 155 करोड़ का। कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी मतलब कंपनी का जो इक्विटीज है डेप्थ के हिसाब से पार पार इक्विटी में कंपनी का डेप्थ है पॉइंट थ्री सेवन। तो चलो कोई बात नहीं, आ, मतलब एक रुपया मतलब एक, एक शेयर के लिए पॉइंट थर्टी सेवन पैसा डेप्थ है। चलो कोई बात नहीं, फिर भी डेप्थ तो है, मगर डेप्थ को कंपनी कंट्रोल करने के लिए प्रॉफिट भी कर रहा है। साथ ही साथ एक चीज़ मुझे सबसे जो अच्छा लगा, कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड एकदम अच्छा खासा लेवल में दिखा। इतना कर्जा होने के बाद भी कंपनी का return of capital employed maintain हो रहा है, मतलब सोच लीजिए उस कंपनी में एक पॉजिटिविटी आप यहाँ पे बोल सकते हैं। साथ ही साथ कंपनी का जो रिजल्ट है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी हर साल में कंपनी का प्रॉफिट रेशियो बढ़ाता जा रहा है। ये नहीं कि कंपनी सिर्फ प्रॉफिट कर रहा है, कंपनी का सेल्स भी बढ़ते जा रहा है। ये भी चीज़ आपको देखना चाहिए। अगर सेल्स नहीं बढ़ रहा है तो कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है, तो आप समझ लीजिए ना कंपनी का जो प्रोडक्ट है उसका प्राइस कंपनी ने बढ़ा दिया। इसका मतलब कंपनी का और बहुत सारे एक्सपेंस भी कम कर सकते हैं। तो ये भी चीज़ हो सकते हैं। मान के चलिए आप सौ रुपया निवेश किया और आप उसमें से एक्सपेंस को पचास रुपया किया तो आपको पचास रुपया का प्रॉफिट होगा। अगर मान के चलिए आपको सौ रुपया ने निवेश किया और आपका एक्सपेंस अस्सी रुपया हो गया तो आपका हाथ में मार्जिन कितना बचेगा, बीस रुपया। तो यही चीज़ आपको देखना चाहिए कि कंपनी हाथ में कितना पैसा बचा रहा है, कितना एक्सपेंस को कंट्रोल कर रहा है। तो इस कंपनी एक्सपेंस को भी अच्छा खासा कंट्रोल कर रहा है, साथ ही साथ कंपनी इनकम भी अच्छा खासा कर रहा है। प्रॉफिट अर्निंग रेशियो के बारे में बात करूँ तो कंपनी का ईयर ऑफ ईयर बेसिस बात करूँ तो कंपनी का प्रॉफिट अर्निंग रेशियो तो ईयर ऑफ ईयर बेसिस देखा जाए तो कंपनी पहले तो उतना खास परफॉर्मेंस नहीं कर रहा था, कंपनी नेगेटिव में था। तो कंपनी 2019 के बाद जो पॉजिटिव मोड़ लिया उसके बाद धीरे धीरे ग्रोथ हुआ, क्योंकि देखा जाए तो 2020 के बाद ही जो लॉकडाउन पीरियड के बाद ही आईटी इंडस्ट्रीज बूम हो गया और सबसे ज़्यादा तेज़ी से भागा। जो विप्रो जैसे कंपनी अराउंड 10 साल से भी ज़्यादा एक साइड बेसिस पैटर्न में चल रहा था, वो भी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिला। तो इसका मतलब समझ लीजिए आईटी इंडस्ट्रीज़ का आ, मतलब जो जो प्रोजेक्ट है, जो काम है, वो अभी ग्रोथ होना स्टार्ट हो गया और फ्यूचर में ग्रोथ होने का चांसेस और भी है। तो कंपनी का earning ratio, profit earning ratio अभी भी उतना खास नहीं है, मगर कंपनी जिस तरीके से सेल्स कर रहा है, जिस तरीके से प्रॉफिट कर रहा है, उस बेसिस से देखा जाए तो ये डेटा आपको फ्यूचर में बहुत अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे कंपनी का इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो हर इंस्टीट्यूशन इसके इस कंपनी के ऊपर निवेश जरूर करके रखा। हाँ, प्रोमोटर के पास कितना फिफ्टी थ्री परसेंट है, एफ के पास सिक्स परसेंट है, पब्लिक के पास सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है थर्टी सिक्स परसेंट और डी एस के पास कितना है, वन परसेंट है। आप कहेंगे सर इंस्टीट्यूशन तो उतना ज़्यादा निवेश नहीं किया, एफ एस के पास सेवन परसेंट था, सॉरी डी एस के पास सेवन परसेंट था, अभी वो वन परसेंट तक होल्ड करके रखा। क्या ये खा, खास है, क्या ये ज़्यादा है? बिल्कुल आप कहेंगे तो आपके बात में सहमत हो कि उतना खास नहीं है। फिर भी देखिए कंपनी जब ग्रोइंग मोड में होते हैं, तब जब कंपनी में ग्रोइंग मोड होने के बाद ग्लोबली जब इम्पैक्ट आते हैं, ग्लोबली जब इम्पैक्ट आता है, आज आईटी सेक्टर क्यों गिर रहा है, इसके पीछे जो मेन कारण है वो है ग्लोबल ग्लोबल ग्लोबली प्रॉब्लम। तो ग्लोबली जो प्रॉब्लम्स है उसको अभी तक सॉल्व जब तक नहीं होगा तब तक इसको आईटी सेक्टर फिर से नहीं भागेगा।
तो मेरे हिसाब से आप या इस टाइम को अच्छा खासा इसके ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद इस कंपनी के ऊपर निवेश करने के लिए सोचिए। तो कंपनी आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट के हिसाब से सिर्फ डिविडेंड ही दिया, क्योंकि कंपनी उतना पुराना भी नहीं है। कंपनी का आप डिटेल्स देखेंगे तो आप देखेंगे तो कंपनी एक मंथ में और सिक्स मंथ में अराउंड 24% लॉसेस चला है। तो 24% लॉसेस मतलब आप समझ लीजिए जो कंपनी में इतना पोटेंशियल है वो फिर भी लॉस दे रहा है, इसका मतलब अभी वो थोड़ा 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 करके रिकवरी कर रहा है। फिर से मुझे लगता है जब कोई शेयर तेज़ी से जंप मारता है उससे पहले वो दो कदम पीछे आते हैं। इसका मतलब इस कंपनी के सेम टू सेम हालत है, थोड़ा सा पीछे आया, मुझे लगता है फिर से जंप होने के लिए, क्योंकि देखिए जब स्टार्टिंग हुआ था तब यही एक साइड बेसिस पैटर्न में था, उसके बाद किस तरीके से बूम हुआ। तो इस कंपनी के ऊपर स्टडी करना, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो ऐसा कैसा लगा जरूर कमेंट करना और इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।